अगर सूरत का नीलेश कुंभानी षड्यंत्र के तहत अपने और अपने सब्स्टिट्यूट का नामांकन रद्द करवाकर भाजपा प्रत्याशी को निर्विरोध जीतने में मदद करता है, अगर इंदौर का अक्षय बम अपनी रीढ़ झुकाकर भाजपाइयों के साथ मिलकर अपने नामांकन को वापस लेकर बीजेपी के वहां के प्रत्याशी के लिए जीत का रास्ता साफ करता है, तो मुझे बताइए, वोटिंग परसेंटेज के साथ छेड़छाड़ करके पोलिंग एजेंट को खरीदकर क्या चुनाव में हारती हुई भारतीय जनता पार्टी को शिखर पर नहीं ले जाया जा सकता? यही आज प्रकरण आपको डीप में समझाने वाला हूं कि आपके लोकतांत्रिक हक को डंके की चोट पर कैसे छीना जा सकता है। 19 अप्रैल को प्रथम चरण के चुनाव हुए थे 102 लोकसभा सीटों पर। शाम के सात बजे चुनाव आयोग की वेबसाइट पर प्रदर्शित होता है कि 60.07 फीसदी मतदान हुआ है, 60 फीसदी मतदान हुआ। कल काफ़ी मशक्कत के बाद सोशल मीडिया पर लोग आवाज़ उठाने लगे। कल 30 अप्रैल को चुनाव आयोग ने आंकड़े जारी किए और बताया कि देखिए, वास्तव में वोटिंग परसेंटेज तो छियासठ फीसदी हुआ था, छः फीसदी बढ़ गया। थोड़ा बहुत एक दो परसेंट बढ़ता है क्योंकि बैलेट पेपर की, पोस्टल बैलेट की काउंटिंग होती है, लेकिन छः फीसदी बढ़ गया। 19 तारीख और कल 30 तारीख, 10 दिनों के अंदर ये छः फीसदी वोट आ कहाँ से गई? दूसरे चरण का चुनाव हुआ था अठासी लोकसभा सीटों के ऊपर। उस दिन 26 अप्रैल को, जिस दिन दूसरे चरण के वोटिंग हुई थी, साठ पॉइंट नौ छः फीसदी शाम सात बजे का वोटिंग परसेंटेज है। कल 30 अप्रैल को चुनाव आयोग ने आंकड़े जारी किए और बताया कि वास्तव वोटिंग परसेंटेज तो 66.71, छियासठ पॉइंट इकहत्तर फीसदी है। कितना बढ़ गया? पाँच पॉइंट सात पाँच फीसदी। कहाँ से आ गए इतने वोट? कि ये सारे के सारे पोस्टल से आ गए? भाई साहब, चुनाव आयोग ने स्पष्टीकरण अपना आप देना चाहा है कि रिमोट लोकेशन में चुनाव कराने पड़ते हैं, कहीं पर इंटरनेट कनेक्टिविटी नहीं है, लोगों को पैदल जाना पड़ता है, हिल्स एरिया है, वहाँ से ईवीएम वापस आती हैं स्ट्रांग रूम में, और स्ट्रांग रूम में सारे डाटा कलेक्ट करके बाद में अपडेट किया जाता है। ये चुनाव आयोग का सिल्ली अपडेट और एक्सक्यूज इसके ऊपर आया है। लेकिन इतना ही नहीं, कल चुनाव आयोग ने आंकड़े तो प्रतिशत वोटिंग परसेंटेज के जारी कर दिए, लेकिन ये नहीं बताया कि टोटल मतदाता कितने थे जो योग्य थे वोट डालने के लिए। यह नहीं बताया कि कुल कितने लोगों ने मतदान किया। जब यही नहीं पता कि कुल टोटल मतदाता कितने हैं तो वोटिंग परसेंटेज का तेल डालेंगे, क्या करेंगे? इस देश की जनता को बताने की क्या जरूरत, अपने पास ही रख लेते।
अतीत में ये आंकड़े जारी होते हुए रहे हैं। अब की बार पहली बार ये हो रहा है कि चुनाव आयोग इतनी देरी करने के बाद भी सिर्फ वोटिंग परसेंटेज पहले फेज़ की और सेकंड फेज़ की जारी कर रहा है। न तो योग्य मतदाताओं की संख्या बता रहा है पूरे देश में जहां जहां चुनाव हो चुके हैं, और न ही कितने मत पड़े टोटल वो बता रहा है। हम ये नहीं कह रहे कि पार्टी के हिसाब से बताइए, पार्टी के हिसाब से तो जिस दिन गिनती होगी उस दिन पता चलेगा, लेकिन अब तक ये आंकड़े जारी होते हुए रहे थे और आज सिर्फ पूरे देश में दोनों फेजेस के वोटिंग परसेंटेज अगर चुनाव आयोग बता रहा है तो इसके पीछे दो वजह हो सकती है। कौन कौन सी? एक तो सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया था कि ईवीएम की जांच हो सकती है, उसी समय पर मैंने आपको बताया था कि ये बात दूर तक जाएगी। क्या उसका तोड़ निकालने के लिए चुनाव आयोग ने इतने दिन का समय लगाया? और दूसरा है पोलिंग एजेंट के साथ मिलकर पोलिंग अफसर किस तरीके से पीठासीन चुनाव अधिकारी धांधली करके हारते हुए को जिता सकता है। संभावनाएं हैं ये, मैं किसी के ऊपर आरोप नहीं लगा रहा हूं। फॉर्म सेवनटीन सी क्या होता है? मान लीजिए कोई एक पोलिंग बूथ है, हर पोलिंग बूथ के ऊपर हर पार्टी का एक एजेंट होता है। चुनाव होने के बाद, मतदान होने के बाद ईवीएम में कितने मत पड़े, ईवीएम में कितने डमी मत पड़े, कितने वोट रिजेक्ट हुए हैं, कितने पोस्टल बैलेट से मत आए हैं, ये सारे आंकड़े फॉर्म सेवनटीन सी में भराए जाते हैं और हर कैंडिडेट को ये कॉपी दी जाती है कि देखिए भाई, जिस बूथ पर आपकी ड्यूटी थी, जिस पार्टी से आप एजेंट थे, उनको बता देना कि इस बूथ के ऊपर कुल इतने मत पड़े हैं और इन्हें मत में से इतने ईवीएम के हैं और इतने पोस्टल के हैं, इतने स्वीकृत हुए हैं, इतने अस्वीकृत होते हैं। और चुनाव आयोग के कानून के अनुसार ही पोस्टल ये फॉर्म सेवनटीन सी में जो बातें लिख दी वहीं प्रिवेल करती हैं, लास्ट तक उन्हीं का डाटा मिलान में होता है। तो मुझे बताइए, नीलेश कुंभानी बिक गया, अक्षय बम बिक गया। अगर पोलिंग एजेंट को वोटिंग होने के बाद ये बोल दिया कि तुम्हें कुछ दे देंगे और आंख बंद कर लो, और उसको कहा जाता है कि ईवीएम में जितनी गिनती हुई है, कंट्रोल यूनिट जितनी बता रहा है वो देखना मत, हम अपने हिसाब से फॉर्म सेवनटीन सी में डाल दे रहे हैं, तो क्या होगा? <laughs> जो वोटिंग परसेंटेज ज़्यादा आ रही है, क्या ईवीएम में वोट ज़्यादा बाद में डाले नहीं जा सकते? जितने उस समय पर सात बजे तक मान लीजिए पोलिंग चल रही थी, वहाँ पर हुआ सात बजे के बाद क्लोजिंग करने का समय आया, ओपोजिशन वाला जो है, जो सत्ता में नहीं है, जिसको हराना है षड्यंत्र से, उसकी पैसों के दम पर या ठसक के बल पर या ताकत के बल पर उनकी मुंडी आंख नाक कान बंद कर दिया जाता है कि तुम चुप रहो पाँच सात मिनट के लिए, तो खटाखट लगातार बीजेपी के खटके दबाए जाए, कांग्रेस के एक आध बीच में दबाया जाए, क्या होगा फिर? लाइव जो चल रहा था सात बजे तक, उसमें वोटिंग परसेंटेज जो दिखाया जा रहा था, और पाँच सात दिन बाद अब जिस तरीके से तीस तारीख को ये बढ़ा हुआ वोट बैंक निकलकर सामने आ रहा है तो ये प्रकरण इससे कुछ मेल नहीं खाता है। मुझे थोड़ा सा बता दीजिए, क्या कारण हो सकते हैं चुनाव आयोग टोटल मतदाताओं की संख्या नहीं बता रहा है? कितने योग्य हैं वो टोटल डाटा नहीं बता रहा है, सिर्फ़ परसेंटेज बता रहा है। और जवाब में कह रहा है कि रिमोट लोकेशन में ईवीएम जाती हैं, वहाँ पर इंटरनेट कनेक्टिविटी नहीं होती है, इसलिए लाइव ऐप के ऊपर चीज़ें सही से अपडेट नहीं होती हैं। खुद इन्हीं चुनाव आयोग ने सुप्रीम कोर्ट में जब हियरिंग चल रही थी तो स्वीकारा था कि 2019 में एल्गोरिथम में कुछ गड़बड़ियाँ थीं, जिसके चलते वास्तव में पोलिंग बूथ के ऊपर जो वोट परसेंटेज था वो ऐप के ऊपर अपडेट नहीं हो रहा था, डिले हो रहा था। ये बात सुप्रीम कोर्ट में बहस के दौरान 18 अप्रैल को चुनाव आयोग के अधिकारी मनिंदर सिंह ने कही थी। उसके बाद कहा कि देखिए उसको हमने अब दूर कर लिया है, लेकिन अब मुझे बताएगा क्या चुनाव आयोग कि ये इतना वोटिंग परसेंटेज एकदम से बढ़कर कैसे आ गया कि ये सारा पोस्टल बैलेट का है? बिल्कुल भी ये पोस्टल बैलेट का नहीं है। इसमें चुनाव आयोग वही बहाना बनाएगा जो त्रुटि दूर करने की हामी 2019 लोकसभा चुनाव के दौरान वो सुप्रीम कोर्ट में कह चुका है। वो ये कहेगा और उसने कह भी दिया है, उनका स्टेटमेंट चुनाव आयोग का आ भी गया है कि रिमोट लोकेशन में ईवीएम गई हुई थी, वो स्ट्रांग रूम में आई, उसके बाद डाटा हमने मिलान किया, फॉर्म 17 सी से कलेक्ट किया और उसको वेबसाइट के ऊपर अपडेट किया, इसलिए इतना ज़्यादा समय लग गया। ईवीएम में सुप्रीम कोर्ट के आदेश से मान लीजिए जांच भी हो जाएगी, क्या कर लोगे? जितने मत पड़े हैं उनके साथ तो छेड़छाड़ नहीं हुआ ना। पोलिंग एजेंट की आंखें ही बंद की गई हैं और ठकाठक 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 खटके बजाए गए हैं। क्या हर पोलिंग बूथ के ऊपर सीसीटीवी लगे हैं? क्या पोलिंग क्लोज होने के बाद वो ईवीएम कैंडिडेट के साथ जाती है? जिस गाड़ी में चुनाव अधिकारी जाता है वो पोलिंग एजेंट बिका हो उसके साथ भी बैठा होगा, तो उस गाड़ी में ठकाठक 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 वो खटका दबता हुआ गया, तो इस देश की जनता क्या बिगाड़ लेगी? जिसको आप हराना चाहते हो उसको आप हरा लोगे। और मैंने तो एक पोलिंग एजेंट का जिक्र किया, दो तीन चार, और जो कैंडिडेट ही पूरा का पूरा अपने रिश्तेदारों को पोलिंग एजेंट बनाकर बिकवा रहा है, कांग्रेस पार्टी को दिखा रहा है कि देखिए मैं तो जी जान से लड़ रहा हूं, और मार्केट में लोगों के बीच में घूम घूम कर बीजेपी को पानी पी पी कर गाली दे रहा है, उनकी कुनीतियों को कोस रहा है। वो ऊपर से देखेगा कि ये तो वास्तव में जनता की आवाज़ को उठाने वाला है, और पीठ पीछे अपने सारे रिश्तेदारों को पोलिंग एजेंट बनाकर, अपने मित्र प्रिय को पोलिंग बूथ के ऊपर बैठाकर चुनाव अधिकारी को खुली छूट दे देगा कि फॉर्म सत्रह में तुम कुछ भी कर लो, मैं आँखें मूंद लूँगा, इसके ऊपर आपको कुछ डाउट नहीं होता है। अक्षय बम की बेइज्जती हो गई, उनका संविधान विरोधी चेहरा भाजपाइयों के साथ मिलकर बेनकाब हो गया। कहाँ से हैं अक्षय बम? मध्य प्रदेश के इंदौर से कांग्रेस के प्रत्याशी थे। कुंभानी साहब सूरत के गुजरात से थे कांग्रेस के प्रत्याशी, इन्होंने षड्यंत्र से नामांकन वापस ले लिया, पता चल गया। पार्टी ने क्या किया, छह साल के लिए इनको सस्पेंड कर दिया। इसी तरह की और भी इंसिडेंट अगर आपके सामने आती तो इस देश की जनता समझ जाती, पूरा विपक्ष समझ जाता कि डंके की चोट पर, ताकत के बल पर संविधान और लोकतंत्र को खत्म किया जा रहा है, प्रत्याशियों को ही खरीदा जा रहा है। लेकिन सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे, ये तरीका कौन सा हुआ? ये तरीका पोलिंग एजेंट के थ्रू जाता है, फॉर्म 17 सी के थ्रू जाता है। फॉर्म 17 सी को प्रिवेल करना ही होता है, जो डाटा उसमें अंदर भर दिए। अब अंधभक्त प्रजाति जितनी भी है, गोदी मीडिया वाले हैं, वो तो आपको यही बताएँगे कि अगर चुनाव आयोग के द्वारा जारी किए गए वोटिंग परसेंटेज के ऊपर आपको अगर डाउट होता है तो कांग्रेस के प्रत्याशी अपने सारे पोलिंग एजेंट को बुलाए और उनके फॉर्म सेवनटीन सी कलेक्ट करे, उनमें से सारे मतदाताओं को जोड़ लो। जोड़ लेंगे, फिर क्या निकलेगा? जो पोलिंग एजेंट ही वहाँ बूथ के ऊपर गड़बड़ी करके आ गया, ईवीएम में वो चीज़ ऑलरेडी फीड भी हो गई रास्ते में, तो स्ट्रांग रूम में रखी रखाई सीसीटीवी की निगरानी में क्या कर लोगे आप? जिस दिन गिनती होगी उस दिन हड़बड़ी मिलेगी तो क्या कर लोगे आप? जीता हुआ कैंडिडेट हारता हुआ मिलेगा तो क्या कर लोगे आप? लेकिन आप गोदी मीडिया नहीं, Buland Bharat देख रहे हैं। अंधभक्तों से आगे की आपको सोचना है और आगे की सारी कार्रवाई आप सबके सामने है कि कैसे झुकी हुई रीढ़ वाले, बिके हुए लोग आपको समाज में देखेंगे कि वो नैतिकता से चुनाव लड़ रहे हैं, बीजेपी की कुनीतियों का विरोध करके आपको देखेंगे हाँ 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 ये समाज की सच्चाई बता रहे, इसको तो वोट देना ही हमको है। लेकिन असल में पोलिंग एजेंट के थ्रू फॉर्म सेवनटीन सी में गड़बड़ी वो आंख मूंद कर करवा देगा तो आप क्या कर लोगे? पिछली लोकसभा सीट में क्लोज मार्जिन वाली सौ से ज़्यादा सीटें बताई जा रही हैं, जिसमें भारतीय जनता पार्टी का प्रत्याशी जीता और विपक्ष का हारा, क्लोज मार्जिन वाली। और मैंने तो एक ही पोलिंग एजेंट का जिक्र किया, इससे बहुत सारे हो गए, हर जगह हो गए। कांग्रेस के प्रत्याशी विपक्ष में क्यों बता दीजिए, सपा का भी हो सकता है, क्षेत्रीय पार्टियों का भी हो सकता है, तो क्या हाल होगा? वोटिंग कार्ड से हवा ही करोगे ना, क्या कर लोगे? और ईवीएम की जांच भी करवा लो, लेकिन खटकिया तो स्ट्रांग रूम में आने से पहले ही दब गया ना, उसके ऊपर मोहर तो पोलिंग एजेंट ने चुनाव अधिकारी के समय जो लगी थी उसको स्वीकार कर लिया ना। इस खेल को समझिए मेरे देश की जनता।
सुप्रीम कोर्ट ने तो कह दिया कि ईवीएम से चुनाव में कोई गड़बड़ी नहीं है, लेकिन आपको दिखाना होगा, आपको समझना होगा। ये चीज़ें जो मैं आपको बता रहा हूँ, इनकी बातें चलती हैं जो छोटे लेवल के चुनाव होते हैं उनमें, जिनकी पहुँच होती है, ऐसी गड़बड़ियों की आशंकाएं लगाई जाती हैं। इसलिए ये जो क्षेत्रीय लेवल की जो कुछ कुछ सच्चाई हो सकती हैं, जो हम अपने मन में संजोए रखते हैं, उनको आपके साथ साझा कर रहे हैं। कुछ भी हो सकता है। क्लोज मार्जिन वाली सौ डेढ़ सौ सीटों में गड़बड़ होगी तो आप कितना जोर लगा लो भारतीय जनता पार्टी को तानाशाह को हराने का, आप हरा नहीं पाओगे। लोकतंत्र को ठेंगा दिखाकर कुर्सी पर यहीं बैठे रहेंगे। क्या कर लोगे? मुंह भी नहीं दिखा सकते जो लोग जिन्होंने षड्यंत्र से अपनों के अंदर छुर्रा घोंप दिया और दिखावे में बन रहे हैं कि देखिए मुझे सहानुभूति दीजिए, मैं हार गया हूँ। आपकी भी सहानुभूति लेंगे, कांग्रेस पार्टी की भी लेंगे, विपक्ष की पार्टी के भी लेंगे, वोटर्स को भी दिखाएंगे कि देखिए आपने तो वोट दिया लेकिन कुछ ना कुछ गड़बड़ी रहेगी, अगली बार और जोर लगाना और अगली बार और नए तरीके से जोर लगाकर ये आपके लोकतांत्रिक हक को ख़त्म कर देंगे। दिमाग की कुछ कुछ बत्ती जल रही है, अंधभक्ति से आगे आपने कुछ सोचकर एक प्रोस्पेक्टिव निकाला है कि ऐसे ऐसे वोटिंग परसेंटेज में अगर इतने दिनों के बाद चुनाव आयोग टोटल मतदाताओं की संख्या नहीं बता रहा है, कितने वोट पड़े वो नहीं बता रहा है, सिर्फ वोटिंग परसेंटेज बता रहा है और समय 10 दिन 12 दिन लगा रहा है पहले फेज के और सेकंड फेज के होने के बाद पहली बार ये हो रहा है। सुप्रीम कोर्ट का आदेश भी है ईवीएम जांच को लेकर, तो दिमाग की बत्ती कुछ तो जलती होगी ना। चुनाव आयोग कह रहा है कि समय लग जाता है, इतना इतना समय आज तक क्यों नहीं लगा? लोकसभा चुनाव में ही क्यों? सुप्रीम कोर्ट में आपने कह दिया कि एल्गोरिथम 2019 में गड़बड़ था, तो अब की बार क्यों ये चीज़ें रिपीट हो रही हैं? पत्रकार पूनम अग्रवाल ने 2019 में ही ये मसला उजागर कर दिया था कि चुनाव आयोग की वेबसाइट पर जो आंकड़े दिखाए गए हैं उन आंकड़ों के अनुसार जो फाइनल आंकड़े आए उसमें न तो टोटल मतदाता मिले और ना ही टोटल वोटिंग परसेंटेज मिली, सब कुछ गड़बड़ मिला। क्या कर लोगे इस देश की जनता, मुझे बताइए। जागरूक हो जाइए, सबको इस वीडियो के बारे में बताइए कि हाँ कांग्रेस पार्टी वालों अपने एजेंटों के ऊपर भी नज़र रखो, वीडियोग्राफी करो उसी समय पर पोलिंग क्लोज होते वक्त सभी पोलिंग एजेंट वोट जहां पर डाले जा रहे हैं वहां पर सीसीटीवी कैमरा लगाकर ईवीएम के कंट्रोल यूनिट के ऊपर लगाओ, ताकि चाहकर भी बिका हुआ, रीढ़ झुका हुआ और षड्यंत्र करने वाला पोलिंग एजेंट फॉर्म सत्रह सी के तहत आपके लोकतांत्रिक हक को खरीद न सके। सुप्रीम कोर्ट के आदेश जो दिया गया है कि ईवीएम की जांच होगी, वह सही मायने में उससे सच्चाई निकल कर आ सके और सबूत भविष्य में हमारे सामने आए और ईवीएम बैन होकर बैलेट पेपर से चुनाव हो। जागरूक होगे तभी ये हो सकता है। हर मतदाता जो वोट डालने जाए नज़र रखो, पोलिंग एजेंट क्या कर रहा है। बेशक से वो आपका विश्वसनीय हो, दिखता हो कि आपके लिए काम कर रहा है और पूरा जोर लगा रहा है, लेकिन फॉर्म सेवनटीन सी जब उसको अलॉट किया जाता है, उस समय पर मशीन के साथ हो क्या रहा है, वो ध्यान देने की ज़रूरत है, बहुत ध्यान देने की ज़रूरत है। एक से एक नायाब तरीके आजकल तानाशाह इस देश के लोकतंत्र को लौटने के लिए ढूंढ रहे हैं। हम उन्हें पहली बार सुन रहे हैं, लेकिन उन्होंने पूरा इकोसिस्टम ऐसे ऐसे खोज करने में लगा रखे हैं। देश का लोकतंत्र बचाने के हर नायाब इनके तरीके को नेस्तनाबूद करना हमारा कर्तव्य है। ये जितनी कोशिश करेंगे, ये जितने षड्यंत्र रचेंगे, अपनी जागरूकता के साथ आपको इनको सबक सिखाना है। देखते रहिए Buland Bharat, और भी अच्छी जानकारी आती रहेगी। नमस्कार।